साथियों नमस्कार, मैं हूं Neeraj_Patel और आप देख रहे हैं National Janmat. उत्तर प्रदेश में वंचित तबके के लोगों को पहले सरकारी राशन का आदी बनाया गया, अब उसी वंचित तबके के लोगों को मतलब SC-ST की जमीन हथियाने का भी रोड मैप तैयार हो चुका है और इस रोड मैप को नाम दिया गया है उत्तर प्रदेश की नई टाउनशिप नीति। इस नीति के तहत अब SC-ST की जमीन खरीदने के लिए डीएम की अनुमति की जरूरत नहीं होगी। योगी सरकार के इस निर्णय की खबर आते ही संपूर्ण विपक्ष एकजुट हो गया और योगी सरकार पर दलित विरोधी होने के आरोप लगने लगे। बुरी तरीके से योगी आदित्यनाथ सरकार इस निर्णय पर घिरी हुई नजर आ रही है, क्योंकि विपक्षी दलों और सामाजिक संगठनों का कहना है कि नियम इसलिए बनाया गया था क्योंकि विभिन्न जगह से शिकायतें आती थीं कि दलित समाज के लोगों को शराब पिला करके, उनको थोड़ा बहुत कर्ज दे करके, डरा धमका करके, उनसे गुंडई करके तमाम भूमाफिया जबरन जमीन लिखवा लिया करते थे। इसलिए SC-ST की जमीन लेने से पूर्व डीएम की अनुमति लेना जरूरी थी, लेकिन योगी आदित्यनाथ सरकार ने इसको खत्म करने का मन बना लिया है। इस मामले पर भीम आर्मी चीफ और आजाद समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चंद्रशेखर आजाद ने कड़े शब्दों में ट्वीट करते हुए लिखा, कांशीराम साहब ने कहा जो जमीन सरकारी है वो जमीन हमारी है, लेकिन योगी सरकार का नया हुक्मनामा दलितों आदिवासियों की खून पसीने से सींची गई जमीनों को शोषक सामंतों के हवाले करने की साजिश है। इसे हम नहीं होने देंगे। अपने पुरखों की जमीन हम लेकर रहेंगे। जमीन की लड़ाई जमीन पर लड़ेंगे। उत्तर प्रदेश कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष बृजलाल खाबरी जी ने भी ट्वीट करते हुए लिखा, साहब की व्यापारी से यारी से प्रेरणा लेते हुए बुलडोजर सरकार ने दलितों वंचितों को लूटने के एक और षड्यंत्र पर मोहर लगा दी है। अब यूपी में SC-ST अनुसूचित जनजातियों की जमीन लेने के लिए डीएम की अनुमति नहीं, पैसा, तंत्र और बाहुबल ही पर्याप्त होगा। हम इसका पुरजोर विरोध करते हैं। तानाशाह सरकार ये आदेश रद्द करे, नहीं तो जन आंदोलन होगा। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव स्वामी प्रसाद मौर्य ने लिखा, उत्तर प्रदेश टाउनशिप नीति 2023 के अंतर्गत अनुसूचित जाति जनजाति के लोगों की जमीन अधिग्रहित करने हेतु जिलाधिकारी की संस्तुति की अनिवार्यता को खत्म कर सरकार ने अपने ही बनाए कानून को ठेंगा दिखाया है। भाजपा सरकार की दलित विरोधी नीति का घोर निंदा करता हूं। कॉमेडियन राजीव निगम ने एक तीर से दो निशाने साधे हैं। एक शासनादेश के तहत जिलाधिकारियों को रामचरितमानस और नवरात्रि का पाठ कराने के जो आदेशित किया गया है उस पर और इस निर्णय पर कटाक्ष करते हुए वो लिखते हैं, डीएम लोगों को अपने अपने क्षेत्र में पूजा पाठ कराने की ज़िम्मेदारी दी गई है, इसलिए सरकार ने उनके काम का बोझ कम करते हुए ये काम अपने ऊपर ले लिया है। वाह योगी जी वाह। कुल मिलाकर के इस निर्णय से योगी आदित्यनाथ को विपक्ष और सामाजिक संगठनों ने बुरी तरीके से घेरते हुए उनको दलित पिछड़ा विरोधी साबित करने की कोशिश की है। हालाँकि इस निर्णय से स्पष्ट तौर पर यह नजर आता है कि सरकार चाहती है कि SC-ST की जमीन हड़पने के लिए कोई नियम कानून की बाधा ना हो। अगर सरकार की नीयत ठीक है तो क्या उसको पता नहीं है कि कितने प्रतिशत दलित अपनी जमीन अपनी मर्जी से बेचते हैं। तमाम दलितों को थोड़ा मोड़ा कर्ज दे करके उलझा लिया जाता है, फिर उनसे उनकी जमीन लिखवा ली जाती है, गुंडई करके, दबंगई करके तमाम अन्य प्रावधानों से उनकी जमीन लिखवा ली जाती है। तमाम जगह से सूचनाएं आती हैं नशे की हालत में जमीन लिखवा ली गई। इसके बाद दलित दौड़ते रहते हैं, उनकी जमीन दबंगों के कब्जे में चली जाती है। अगर सरकार की ऐसी नीयत नहीं है तो वो विपक्ष को गलत साबित करे और अपने इस फैसले को वापस ले, ताकि दलितों के पास जो थोड़ी बहुत जमीन होती है वो तो सुरक्षित रह पाए। अब देखना यह होगा कि सरकार के इस निर्णय से विपक्ष में क्या उबाल आता है। महज ये मुद्दा ट्वीट तक रहता है या कोई पार्टी आगे बढ़ करके इसके खिलाफ जन आंदोलन तैयार करती है। देखते रहिए National Janmat, जागरूक और सजग बने रहिए। जय विज्ञान, जय संविधान, जय लोकतंत्र। धन्यवाद।